हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे मूली का पराठा इस वीडियो में। उसके लिए हमें चाहिए मूली। अब हम मूली को कद्दूकस कर लेंगे अच्छी तरह से। मूली को कद्दूकस करने के बाद अब हम इसमें मिलाएँगे नमक, जितना भी आपको मूली के हिसाब से जितना भी स्वाद अनुसार नमक। अब नमक को हम अच्छी तरह मूली में अच्छी तरह से सिर्फ पहले नमक ही डालेंगे, उसके बाद थोड़ी देर रख के निचोड़ लेंगे। अब हम इसकी गांठें खोल लेंगे क्योंकि निचोड़ने के बाद इसमें गांठें आ जाती है। अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च। अगर आप खाते हैं तो डाल लीजिए, नहीं तो अवॉइड कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे कद्दूकस किया हुआ अदरक, जो मैंने पहले ही कद्दूकस करके रख लिया था। अब इसमें धनिया, पिसा हुआ धनिया डालेंगे और इसमें लाल मिर्च आप अगर डालना चाहें तो डाल सकते हैं। अब इसमें अजवाइन और अब इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे में, सारे मसाले में हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो जाए सारी मूली में। अब हम एक लोई लेंगे और उसमें ये सारा मिक्सचर अपना पेड़े के हिसाब से, छोटा बड़ा उस हिसाब से ले लेंगे। अब इसको अच्छी तरह से कर लेंगे और इसको हम अच्छी तरह से बेल लेंगे। अब ये आप देख सकते हैं कि ये सिंगल बना है, नहीं तो कुछ लोग डबल मूली के पराठे बनाते हैं। अब अब हम इसको तवे पे डाल देंगे। तो अब ये देख सकते हैं, अब मैंने इसमें घी यूज़ करा है। आप अपने हिसाब से तेल यूज़ करना चाहते हैं तेल कर सकते हैं, रिफाइंड कुछ लोग यूज़ करते हैं, डालडा यूज़ करते हैं, जो आपकी मर्ज़ी है आप वो यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसमें देसी घी यूज़ करा है। अब हमारा परोठा पक चुका है। अब आप देख सकते हैं कि ये देखने में सिंगल परोठा बना है, कुछ लोग डबल परोठा बनाते हैं। तो सिंगल परोठा I think ज़्यादा अच्छा लगता है, डबल बहुत भारी हो जाता है परोठा। अब ये हमारा परोठा एकदम रेडी है खाने के लिए। अब आप देख सकते हैं एकदम पक चुका है। अब ये इसको आप दही के साथ सर्व कर, दही के साथ करिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर।